Sena Diwas हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है। Sena Diwas के अवसर पर पूरा देश थलसेना की वीरता, जानबाजी, अदम्य साहस, शौर्य और उसकी कुर्बानी को याद करता है। यह दिन Field Marshall K M Cariappa के सम्मान में मनाया जाता है। 1899 में कर्नाटक के कुर्ग में जन्म लेने वाले Field Marshall करियप्पा ने सिर्फ 20 साल की उम्र में British Indian Army में नौकरी शुरू की थी। साल उन्नीस सौ तिरपन में करियप्पा सेना से रिटायर हो गए थे। के एम करियप्पा का जन्म कर्नाटक के कुर्ग जिले में साल 1899 में हुआ था। Field Marshall करियप्पा ने ब्रिटिश भारतीय सेना से फौज की नौकरी की शुरुआत की थी। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में करियप्पा ने भारत पाक के बीच हुए युद्ध में भारतीय सेना की कमान संभाली थी और पाकिस्तान को धूल चटा दी थी। करियप्पा भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ थे, जिन्होंने 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में सर फ्रांसिस बुचर से प्रभार लिया था। करियप्पा साल उन्नीस सौ तिरपन में रिटायर हो गए और करियप्पा को साल उन्नीस सौ छियासी में Field Marshall के पद से सम्मानित किया गया। हालांकि वे यह खिताब पाने वाले दूसरे शख्स थे। इससे पहले 1973 में भारत के पहले Field Marshall बनने का सम्मान Sam Manishaw को प्राप्त है।
East India Company की सरकार के अंतर्गत सैन्य विभाग में 1776 में भारतीय थलसेना की शुरुआत की गई थी। भारतीय सेना का आदर्श वाक्य Service Before Self अर्थात स्वपूर्व सेवा है। भारतीय थल सेना बाहरी तथा आंतरिक खतरों से देश की रक्षा करती है तथा देश की सीमाओं को सुरक्षित रखते हुए देश में शांति सुनिश्चित करती है। भारतीय थल सेना में 12 लाख से अधिक सक्रिय सैनिक कार्यरत हैं। भारतीय थल सेना को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी सेना होने का मान प्राप्त है। 15 जनवरी को दिल्ली में सेना कमान मुख्यालय के साथ साथ देश के अन्य हिस्सों में सैन्य परेड और शक्ति प्रदर्शन के अन्य कार्यक्रमों का आयोजन करके Sena Diwas मनाया जाता है। इस दिन दिल्ली के परेड ग्राउंड पर Army Day परेड का आयोजन होता है। Army Day के तमाम कार्यक्रमों में से यह सबसे बड़ा आयोजन होता है। General officer commanding headquarter Delhi की अगुवाई में यह परेड निकाली जाती है। आर्मी चीफ सलामी लेते हुए परेड का निरीक्षण करते हैं। ये परेड भी गणतंत्र दिवस परेड का हिस्सा होती है। Army Day पर आर्मी चीफ बेहतरीन सेवाओं के लिए जवानों को सम्मानित करते हैं और उनकी हौसला अफजाई करते हैं। Sena Diwas के अवसर पर हम अपने देश के बहादुर सैनिकों को सलाम करते हैं।